वेल, ये हमारा Session 39 है, तो स्टार्ट करते हैं। The world, okay, the world Robert Louis Stevenson once argued is overflowing with so many things that we all should be as content and as royalty. देखो, एक राजा है, मतलब कि यहाँ पे रॉबर्ट लुइस स्टीवनसन है, इसने एक बार ऐसा कहा, आर्ग्यू का मतलब कहना, अपनी बात रखना या बहस करना भी हो सकता है, कि दुनिया क्या है, मतलब कि भरी पड़ी है। ओवरफ्लो का मतलब होता है भरा पड़ा होना, कि चीज़ें ही चीज़ें हैं, कई सारी चीज़ों से, और हमें हमेशा संतुष्ट रहना चाहिए। हमेशा कंटेंट इंग्लिश में संतुष्टि का रूट है। कंटेंट का मतलब होता है संतुष्टि को इंडिकेट करता है। कंटेंटेड वो लोग होते हैं जो संतुष्ट होते हैं। अगर आप संतुष्ट हो, भगवान का जो दिया उसमें आप थैंक यू करते हो भगवान का, आप कंटेंटेड हो। और डिसकंटेंटेड वो लोग होते हैं जो संतुष्ट नहीं होते, वो क्या होते हैं, डिसकंटेंटेड। तो ये रॉबर्ट लुइस स्टीवनसन क्या कर, एक बार इसने कहा कि दुनिया भरी पड़ी, ओवरफ्लो कर रही है चीज़ों से, कि हमेशा संतुष्ट रहना चाहिए। I believe this reasoning is bit flawed, लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि ये जो बात है थोड़ी सी इसमें कमी है। फ्लो शब्द का मतलब कमियाँ होता है, ठीक है ना, अभी इसमें थोड़ी कमी है। F L A W, F L A W का मतलब कमियाँ होता है। Happiness does not necessarily come from external factors, ये नहीं कि कितनी चीज़ें पड़ी हुई हैं इससे खुशी नहीं मिलती। Nor are kings always the happiest individual, और ऐसा कभी नहीं हो कि राजा ही हमेशा सबसे खुश लोग रहे हों, ऐसा भी नहीं होता। हाउएवर, लेकिन I agree with Stephenson's one point, the world is undoubtedly filled with countless things. हाँ, ये बात तो बिल्कुल सही है, इसे मैं सहमत हूँ स्टेफसन की, कि जो दुनिया है ये अनगिनत चीज़ों से भरी पड़ी है। Consider for example poverty, suffering, overcrowded hospitals, psychiatric wards, slums, environmental degradation, wars, death, taxes and incompetent leaders. मतलब दुनिया भरी पड़ी है। पॉवर्टी का मतलब गरीबी होता है, गरीबी से भरी पड़ी है। सफरिंग का मतलब कष्ट, दुख कह सकते हो। ओवरक्राउडेड हॉस्पिटल्स, भरे हुए हॉस्पिटल्स पड़े हुए हैं, पेशेंट्स ज़्यादा हैं, बेड्स कम हैं। साइकेट्रिक वार्ड्स, यानी कि ऐसे कमरे हैं हॉस्पिटल के अंदर जहाँ पे मानसिक मरीज रहते हैं, उनसे भरे हुए हैं। स्लम्स, जहाँ पे डेवलपमेंट नहीं है, शहर का वो एरिया जहाँ पे झुग्गी झोपड़ी है, डेवलपमेंट नहीं है, वो क्या स्लम्स है। एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, और जो हमारा एनवायरनमेंट है डिग्रेड हो रहा है, युद्ध हो रहे हैं, वॉर्स हो रहे हैं, डेथ हो रही है, टैक्सेस हैं। इनकम्पिटेंट लीडर्स, इनकम्पिटेंट का मतलब होता है जो काबिल नहीं है, और जो हमारे लीडर्स हैं वो काबिल नहीं है। ऐसे बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें भी हैं धरती पे जिनसे जिन दुनिया भरी पड़ी है। While Stephenson's likely viewed the world through a more idealistic lens, वो जो स्टेफसन्स है उन्होंने क्या देखा, दुनिया को सिर्फ एक आइडियलिस्टिक लेंस के थ्रू ही देखा, यानी कि आदर्श लेंस से देखा कि सब कुछ अच्छा ही अच्छा है। As many romantic poet does, और जिस तरह से बहुत सारे रोमांटिक पोइट्स देखते हैं पृथ्वी को कि सब कुछ अच्छा ही अच्छा है, ऐसा ही स्टेफसन ने देखा। लेकिन पृथ्वी ऐसी नहीं है, पृथ्वी में बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें भी हैं, हॉस्पिटल्स हैं, साइकेट्रिक वार्ड्स हैं, डेथ है, टैक्सेस है। It is essential to balance extreme by highlighting the harsh realities. इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, कुछ हार्श रियलिटीज़ को भी पढ़ेंगे, ठीक है ना, और जो स्टेफसन की सोच है उसके सामने अपनी बात भी रखेंगे और बैलेंस करेंगे।
In this chapter we will explore various aspects of life. हम जानेंगे, एक्सप्लोर का मतलब जानना होता है, जो जीवन है इसके अलग-अलग पहलुओं को जानेंगे, एस्पेक्ट्स को जानेंगे, बहुत एक्सटर्नल एंड इंटरनल, चाहे बाहरी हो चाहे अंदरूनी हो। Such as wealth and poverty, जैसे पैसा, समृद्धि और गरीबी को भी जानेंगे। इमोशनल बोरोड फ्रॉम अदर्स, जो हम इमोशन दूसरों से उधार लेते, उधार ले लेते हैं उनको भी जानेंगे। The fleeting nature of time, समय कैसे उड़ जाता है। फ्लीट का मतलब होता है भाग जाना, फ्ली का मतलब होता है फरार हो जाना, और समय कैसे पंख उड़ा के भाग जाता है, उड़ जाता है, तो इसका ये नेचर भी हम पढ़ेंगे। डिफरेंट टाइप ऑफ प्रेज, अलग अलग तरह की प्रशंसा को पढ़ेंगे। The art of small talk, छोटी छोटी बातें कैसे हम करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। ह्यूमन एनिमल रिलेशनशिप्स, इंसान और जानवरों का कैसा रिश्ता है। Nostalgia, sounds, eating preferences and many forms of secrecy. तो ये सब वर्ड्स हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। सो, पहला मानो लैक ऑफ एसेंशियल्स। एसेंशियल्स का मतलब है देखो जो जीवन के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं वो एसेंशियल्स होती हैं। लैक का मतलब है कमी, कि लैक ऑफ एसेंशियल का मतलब है कि ज़रूरी चीज़ों की कमी है। लाइफ को चलाने के लिए पैसा चाहिए, घर चाहिए, आ, गैस चाहिए, चूल्हा चाहिए, रोटी चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए, कि लाइफ के एसेंशियल्स हैं। और लैक ऑफ एसेंशियल का मतलब है कि बेसिक चीज़ें ही नहीं है। So some individual, uh, often through circumstances beyond their control, उनके हाथ में जो सर्कमस्टांसेस हैं, जो माहौल है, वो उनके हाथ में नहीं होता। Find themselves living without not only luxury, उनके जीवन को ये दिखता है कि केवल लग्जरी नहीं है, such as radio, TV, cars नहीं है, बल्कि विदाउट अ बेसिक नेसेसिटीज, बल्कि जीवन की बेसिक ज़रूरतें भी उनकी पूरी नहीं है। तो इनके पास सफिशिएंट फूड नहीं है, वार्मथ, गर्माइश नहीं है, गर्मी नहीं है, जैसे सर्दियाँ आ रही हैं तो थोड़ी कंबल चाहिए, है ना, बेसिक चीज़ें हैं। क्लीन वाटर नहीं है, सेफ हाउसिंग नहीं है, घर नहीं बने हुए हैं। दी these people live not well, इनका जीवन अच्छा नहीं रहता। दे लिव इन पेन्यूरी, ये गरीबी में जीते हैं। तो पेन्यूरी शब्द का मतलब क्या होता है? गरीबी। और पेन्यूरियस का मतलब क्या होता है? बहुत ज़्यादा गरीब, जिसकी बेसिक चीज़ें भी पूरी नहीं है, वो पेन्यूरियस होता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड देखते हैं, इमोशनल सब्सटीट्यूट्स। देखो सब्सटीट्यूट शब्द का मतलब होता है एक चीज़ के बदले में अगर आप किसी दूसरी चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हो तो वो दूसरी चीज़ क्या है? सब्सटीट्यूट है पहली चीज़ का, राइट। तो जब कोई चीज़ दूसरे की जगह ले लेती है वो सब्सटीट्यूट बन गया। Psychologist tell us that people need love. Psychologist कहते हैं कि लोगों को प्यार की ज़रूरत है, सम लेवल ऑफ एक्साइटमेंट, कुछ मज़े हो जाए ऐसी की इसकी भी ज़रूरत है। इफ दे लैक बोथ, अगर ये दोनों ही चीज़ें कम है, they may seek emotional fulfilment through stories. अगर इनके जो लोगों के जीवन में दोनों चीज़ें ही नहीं है, ना ही प्यार है ना ही एक्साइटमेंट है, तो ये क्या करेंगे? ये चाहेंगे कि इनका जो इमोशनल फुलफिलमेंट है ये कहानियाँ पढ़ के पूरा कर लेंगे, मूवीज़ देख के कर लेंगे, सोप ओपेराज देख के कर लेंगे। सोप ओपेरा क्या होता है? जो हमारे टीवी पे प्रोग्राम्स आते हैं जिसको हम धारावाहिक बोलते हैं, वो क्या होते हैं? सोप ओपेराज होते हैं।
So these are the examples of vicarious feelings. तो कभी-कभी हमारे लाइफ में हम डायरेक्ट कुछ एक्सपीरियंस नहीं कर रहे, बल्कि उसके रिलेटेड कोई हमने यूट्यूब पे वीडियो देख लिया तो हम खुश हो गए, कोई हमने प्रोग्राम देख लिया, कोई कहानी पढ़ ली तो हमने वैसा फील कर लिया। तो ये जो फीलिंग्स है हम डायरेक्ट एक्सपीरियंस नहीं कर रहे, किसी के थ्रू कर रहे हैं, तो इनको क्या बोलते हैं? सेकेंड हैंड फीलिंग्स या विकेरियस फीलिंग्स बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड देखते हैं फ्लीटिंग मोमेंट्स। मोमेंट का मतलब होता है पल, उड़ते हुए पल, भागते हुए पल। जीवन में समय कैसे बीत जाता है पता नहीं लगता। Fleeting moments. In the late 1940s pyramid clubs were all rage in the US. जो पिरामिड क्लब्स थे, यानी कि पिरामिड क्लब क्या होता है? चेन बनाना, कि एक के नीचे दो लोग लगा दिए, दो के नीचे दो और लगा दो, ऐसा चेन बनाना, इसको क्या बोलते हैं? Pyramid clubs. Well all rage in US with the people investing small sums in the hopes of receiving large returns. वहाँ पर मतलब कि जोश भरा हुआ था लोगों में यूएसए के अंदर कि थोड़ा पैसा डालेंगे और कई सारा पैसा हम कमा लेंगे, ऐसा पिरामिड क्लब का चलन चला हुआ था। These schemes were short lived. ये जो स्कीम्स थी ये शॉर्ट लिव्ड थी, इनका जीवन बहुत छोटा था। Disappearing almost as quickly as they had emerged. और ये गायब होगी जैसी वो मार्केट में आई थी, साथ के साथ गायब भी होगी। Anything that last for only a brief time, और कोई चीज़ जो बहुत छोटे समय के लिए रहती है इसको क्या बोलते हैं? एफमेरल बोलते हैं। एफमेरल शब्द का मतलब होता है कुछ ही समय के लिए, जो चीज़ कुछ ही समय के लिए बनी रहती है उसको क्या बोलते हैं? एफमेरल। Avoiding direct language, next हमारा वर्ड है अवॉइडिंग डायरेक्ट लैंग्वेज। बहुत बार क्या होता है, हम किसी शब्द को सीधा नहीं बोलते, उसके लिए कोई और ऑल्टरनेटिव वर्ड्स ढूंढते हैं। जैसे words represent ideas, not the actual things themselves. Some people are so uncomfortable certain topics. जैसे हम डेथ की बात करते हैं, हम ये नहीं कहते कि वो मर गया, हम बोलते हैं भगवान को प्यारा हो गया। तो हमने डायरेक्ट नहीं बोला मर गया, उसके लिए हमने उपाय ढूंढ लिया, भगवान को प्यारा हो गया। हम सेक्स की सीधे बात नहीं करते, हम शरीर के, जैसे हम टॉयलेट जाते हैं तो हम डायरेक्ट नहीं बोलते शब्दों को, तो इसके लिए इनको क्या बोलते हैं, हम ऑल्टरनेटिव कुछ चॉइसेस रखते हैं शब्दों की। हम डायरेक्ट इन टॉपिक्स के ऊपर बात नहीं करते, हम अवॉइड करते हैं direct language and use more round about expressions, और हम घुमा फिरा के थोड़ा बात करते हैं, थोड़ा और शब्दों का सहारा लेते हैं। इन शब्दों को क्या बोलते हैं? यूफेमिज्म्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यूफेमिज्म्स बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा लाइट कन्वर्जेशन, इनकी हल्की फुल्की बातचीत। जैसे दो दोस्त हैं, हल्की फुल्की मज़ेदार बातचीत कर रहे हैं, इसको क्या बोलते हैं? बैडिनेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बैडिनेज। जैसे whenever I am down I buy new suit. जब भी मैं, मेरा मूड ख़राब होता है, आई एम डाउन का मतलब मूड अच्छा नहीं है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक सूट खरीद लेता हूँ, या कोई लड़की सूट खरीद लेती है, और that's where you get them. तो this type of light teasing dialogue is called badinage. ऐसे छोटे मोटे हल्के फुल्के डायलॉग जो हम दिन में बोलते हैं, इनको क्या बोलते हैं? बैडिनेज बोलते हैं। नेक्स्ट है काम लाइक अ काउ। काम का मतलब है शांत। अगर कोई गाय की तरह शांत है, गाय मतलब काउ, गऊ की तरह शांत है, much like cows that appear content and undisturbed, some people maintain a calm, placid, phlegmatic demeanor. कई लोग क्या होते हैं, बिल्कुल शांत होते हैं गाय की तरह, वो कंटेंट होते हैं, संतुष्ट होते हैं और अनडिस्टर्ब्ड, इनको कोई चीज़ डिस्टर्ब नहीं करती। Some people maintain a calm, placid, calm शांत, प्लेसिड भी क्या होता है? शांत। इंग्लिश में प्लैक शांति का रूट है, ब्लैक किसको इंडिकेट करता है? शांति को इंडिकेट करता है। प्लेसिड वो लोग होते हैं जो शांत रहते हैं, वो प्लेसिड होते हैं। एंड फ्लेगमेटिक डेमेनोर, इनका जो आचरण होता है, बिहेवियर होता है, बिहेवियर को क्या बोलते हैं? डेमेनोर बोलते हैं। इनका जो बिहेवियर होता है वो बिल्कुल फ्लेगमेटिक होता है, यानी कि आलस, आलसी, यानी कि एक जगह पे बैठ के उठेंगे ही नहीं, है ना। फ्लेगमेटिक का मतलब होता है आलस से भरा हुआ। तो कई लोग क्या होता है, बिल्कुल शांत रहते हैं, जहाँ बैठे हैं वहीं बैठे रहेंगे। फ्लेगमेटिक डेमेनोर है, आचरण बिहेवियर क्या है, फ्लेगमेटिक है। तो इन लोगों को क्या बोलते हैं? बोवाइन बोलते हैं। इन लोगों को क्या बोलते हैं? बोवाइन बोलते हैं। तो इसको याद करने का तरीका ये भी है, किसी भी वर्ड के लास्ट में अगर I N E आ, जिसका मतलब होता है के जैसा, क्या मतलब होता है? के जैसा, और बी ओ वी का मतलब होता है काउ, यानी कि तो हमारा वर्ड क्या बन गया? बोवाइन, यानी कि गाय के जैसा। बोवाइन क्या होता है? गाय के जैसा, जो शांत रहता है, एक ही जगह बैठा रहता है, आलस करता रहता है, अनडिस्टर्ब्ड, कोई चीज़ डिस्टर्ब नहीं करती उसको, ऐसी जो क्वालिटीज़ हैं इनको क्या बोलते हैं? पर्सन को बोलते हैं बोवाइन है ये। नेक्स्ट है longing for the past. Long for का मतलब होता है इच्छा करना। लॉन्ग फॉर का मतलब क्या है? इच्छा करना। कभी कभी हम ऐसी इच्छा करते हैं कि हम पुराने समय में वापस ले जाएं, अपने कॉलेज के डेज याद करते हैं, पुराने दोस्तों को याद करते हैं, ऐसा हमारे मन में इच्छा रहता है, राइट। तो इसको हम क्या बोलते हैं? हम लॉन्ग फॉर कर रहे हैं पास्ट का। Do you ever feel a deep longing for the people and places of your past? क्या कभी आपको ऐसा हुआ है कि आपके मन में इच्छा लगी है, डीप लॉन्गिंग फॉर हुई है आपके लिए कि पुराने लोगों के लिए या पुराने स्थान के लिए जो आपके पास्ट में था? A sensation so intense it almost feels almost physical, इतना आपको महसूस होता है कि जैसे फिजिकली सच में आज आप वहीं पे ही हो। This feeling is known as nostalgia. इस जो भाव को क्या बोलते हैं? नॉस्टैल्जिया बोलते हैं। और जो पर्सन है वो क्या बोलेगा? मैं नॉस्टैल्जिया फील कर रहा हूँ, एलजियाक फील कर रहा हूँ। अगर आपको मतलब कि पुरानी बातें बहुत याद आ रही हैं, पुराने दोस्त, पुरानी जगह, पुराने लोग, बहुत आप फील कर रहे हो, इतना फील कर रहे हो कि जैसे आप उस पल को अभी एक्सपीरियंस कर रहे हो, तो आप नॉस्टैल्जिया फील कर रहे हो। क्या फील कर रहे हो? नॉस्टैल्जिया। नेक्स्ट है harsh sounds. Okay, some sounds such as city traffic or chalk scraping on the blackboard are so grating that they irritate, irritate the ears. कई आवाज़ें जैसे सिटी का ट्रैफिक है या चौक को घसीटना, स्क्रैपिंग करना ब्लैक बोर्ड पर, ये बड़ा परेशान करती हैं। ग्रेटिंग का मतलब होता है परेशान करने वाला, कि ये कानों को परेशान कर देती हैं, इरिटेट कर देती हैं। ये बहुत अनप्लेजेंट होती हैं। अनप्लेजेंट का मतलब होता है जिसमें आनंद नहीं है, परेशान करने वाला। डिस्कॉर्डेंट नॉइसेज, डिस्कॉर्ड का मतलब होता है मतलब कि लड़ाई हो जाए जिसकी, डिस्कॉर्ड करना, बनती नहीं है। तो ये ऐसी नॉइसेज है जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं है, इनको क्या बोलते हैं? कैकोफोनस। देखो पहली बात तो एडजेक्टिव है, ओ यू एस वाले वर्ड्स क्या होते हैं? They are adjectives. और फोन का मतलब क्या है? साउंड। और कैको का मतलब होता है खराब। तो बहुत जो खराब आवाज़ वाली चीज़ें होती हैं, कर्कश आवाज़ इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं? कैकोफोनस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैकोफोनस। नेक्स्ट हमारा वर्ड है मीट ईटर्स।
Okay, lions, tigers and other animal that live solely on meat, जो पूरा का पूरा, सॉलली का मतलब है हंड्रेड परसेंट, जो हंड्रेड परसेंट मीट पर निर्भर रहते हैं, इनको क्या बोलते हैं? कार्निवोरस। कार्न शब्द का मतलब क्या होता है? मांस, और वोर का मतलब होता है भूख। तो जो अपने मांस खाकर भूख को मिटाते हैं उसको क्या बोलते हैं? कार्निवोरस बोलते हैं। नेक्स्ट वन है सीक्रेट्स। सीक्रेट्स का वर्ड हमारा क्या है? वाइल मैनी प्राइवेट एक्टिविटीज, बहुत सारे ऐसे प्राइवेट काम है जो हम खुलकर नहीं करते, ठीक है ना, वो हम अकेले करते हैं, लाइक ईटिंग और sleeping do not need to be kept secret. Other activities specially those that are illegal, like कोई ऐसी इलीगल काम है, गैर कानूनी है, अनएथिकल है, ठीक है ना, इनको हम अक्सर छुपाते हैं, इनको हाइड करते हैं, हिडन करते हैं फ्रॉम पब्लिक व्यू, के लोगों की नज़र में ना आए। These activities fall under category of clandestine. वो क्या बोलते हैं? क्लैंडेस्टाइन बोलते हैं। क्लैंडेस्टाइन वो काम होते हैं जो चोरी चुपके किए जाते हैं, बिना किसी को बताए किए जाते हैं, वो क्या बोलते हैं? क्लैंडेस्टाइन। तो ये हमने थोड़े से वर्ड्स और कलेक्ट किए हैं हमारी सेशन में, आगे करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice time.